Welcome to one day exam classes. देखिए रेलवे ग्रुप डी एग्जाम 2022 का जो आपका रिटन एग्जाम संपन्न होता है उसका स्कोर कार्ड जारी कर दिया गया। आप सभी लोग अपने नंबर को देख सकते हैं। हम यहाँ पर इस वीडियो में आपको ऐसे स्कोर कार्ड दिखाएंगे जहाँ पर एक्चुअल मार्क से नॉर्मलाइज मार्क में नंबर एक भी नंबर नहीं बढ़े या तो एक से कम नंबर दिए गए। तो ऐसे स्टूडेंट का कहना है कि नॉर्मलाइजेशन क्यों किया गया जब हमको एक नंबर तक रेलवे नहीं दे सकता, जबकि कई कई लोगों को पाँच से दस नंबर और दस से ज़्यादा नंबर मिले हैं और रेलवे ने हमको एक नंबर तक नहीं दिया। तो हम आपको ऐसे स्कोर कार्ड दिखाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा पहला स्कोर कार्ड ये कोलकाता जोन का है। तो सौ क्वेश्चन टोटल थे, इक्यासी क्वेश्चन जो थे अटेम्प्ट किए थे स्टूडेंट ने, छियासठ सही हुए, पंद्रह गलत हुए। तो एक्चुअल में जो नंबर बने इकसठ नंबर बने आउट ऑफ सौ में, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए नॉर्मलाइज मार्क जो है वो इकसठ नंबर ही है, मतलब कि इकसठ का इकसठ नंबर ये एक नंबर तक रेलवे ने नहीं दिया। और इनका ये कहना है कि कई कई लोगों को पाँच से दस नंबर मिले, अगर इनको कहीं पर से तीन से चार नंबर मिल जाता, क्योंकि ओबीसी की मेरिट गई है कोलकाता जोन से पैंसठ पॉइंट एट नाइन, ठीक है। तो अगर तीन चार नंबर मिल जाते हैं तो पेट के लिए क्वालिफाई हो जाते हैं, यहाँ पर पेट के लिए नॉट क्वालिफाइड है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नॉर्मलाइजेशन में एक नंबर तक इनको नहीं दिया गया। अब आपको नेक्स्ट स्कोर कार्ड दिखाते हैं। ये देखिए रांची जोन का स्कोर कार्ड है दूसरा, सौ क्वेश्चन टोटल थे, छियासी क्वेश्चन अटेम्प्ट किए थे, सड़सठ सही हुए, उन्नीस गलत हुए। तो आउट ऑफ सौ जो इनके नंबर बने छाछठ पॉइंट सिक्स सिक्स नंबर बने, साठ पॉइंट सिक्स सिक्स नंबर बने, ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं। और नॉर्मलाइजेशन में इनको एक नंबर तक नहीं मिला है। अगर हम रांची जोन की बात करेंगे तो ओबीसी की मेरिट जो गई थी रांची से वो चौंसठ पॉइंट सिक्स फोर गई है। तो यहाँ पर देख सकते हैं अगर इन्हें तीन चार नंबर और मिल जाते हैं, चार से पाँच नंबर, तो ये पेट के लिए क्वालिफाइड होता है, यहाँ पर नॉट क्वालिफाइड लिखा है, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं। तो कई स्टूडेंट का मानना है कि उनको कम से कम तीन चार नंबर या दो चार नंबर तो देता ताकि वो पेट के करीब पहुंच जाते हैं और दौड़ में शामिल हो पाते हैं, लेकिन उनको एक नंबर तक रेलवे ने नहीं देने का प्रयास किया है। अब देखिए हमारा नेक्स्ट जो स्कोर कार्ड है वह अहमदाबाद जोन का है। सौ क्वेश्चन टोटल थे, एक इग्नोर क्वेश्चन हुआ है, चौरासी क्वेश्चन अटेम्प्ट किए थे, छिहत्तर क्वेश्चन सही हुए, सात गलत हुए। तो एक्चुअल में नंबर बनेंगे चौहत्तर पॉइंट सेवन, चौहत्तर पॉइंट फोर वन बने आउट ऑफ सौ में, ठीक है। तो अगर नॉर्वेशन मार्क की बात करेंगे तो नॉर्वेशन मार्क में उनको एक नंबर तक मिला, पॉइंट में उनको नंबर दिए गए, तो यहाँ पर देख सकते हैं। और लेकिन परसेंटाइल स्कोर की बात करेंगे, देखिए परसेंटाइल जो है वो 99.7 है। तो यहाँ पर आपको समझना पड़ेगा कि इनसे ज़्यादा वाला जो स्टूडेंट रहा होगा उसको 100% मिला होगा, तो कहीं ना कहीं इनके नंबर जो हैं वो बहुत ही कम बढ़ाए जाएंगे या तो इनके नंबर घट सकते थे, लेकिन इनके नंबर पहले से इतने ज़्यादा हैं कि ये पेट के लिए तो क्वालिफाई हैं ही। तो आपको ये समझना पड़ेगा कि नंबर आपको क्यों नहीं दिए जा रहे हैं और कम मिल रहे हैं तो किस कारण से आपको नंबर कम मिल रहे हैं। अब यहाँ पर नेक्स्ट देखिए स्कोर कार्ड है पटना जोन के स्टूडेंट का, सौ क्वेश्चन आपके टोटल थे, तीन क्वेश्चन इग्नोर हुए, चौरानवे क्वेश्चन अटेम्प्ट किए थे, बहत्तर क्वेश्चन सही हुए, उन्नीस क्वेश्चन जो थे वो गलत हुए। तो अगर हम सत्तानवे से बात करेंगे तो पैंसठ नंबर उन्हें मिले, आउट ऑफ सौ में बात करेंगे तो सड़सठ पॉइंट सिक्स नाइन नंबर उन्हें मिले थे। लेकिन यहाँ पर नॉर्मलाइज मार्क की बात करेंगे तो देखिए सड़सठ पॉइंट नाइन टू नंबर, मतलब आधा नंबर भी इनको Normalized मार्क में नहीं मिला है। तो ऐसे आपको स्कोर कार्ड हम दिखा रहे हैं जहां पर नॉर्मलाइजेशन जो है एक नंबर या एक से कम दिया गया है। तो ऐसे स्टूडेंट के ढेर सारे कमेंट आ रहे हैं कि हमको नंबर क्यों नहीं दिए गए। लेकिन यहाँ पर देख सकते हैं ये पेट के लिए क्वालिफाई है क्योंकि इनके नंबर जो हैं वो पहले से ज़्यादा थे, ठीक है। तो पटना बोर्ड की आप जानते हैं पटना बोर्ड की कट ऑफ कितनी गई है। अगर हम जनरल की बात करेंगे छाछठ पॉइंट टू जीरो कट ऑफ गई है, तो ये कट ऑफ के बिल्कुल पास ही है। अगर थोड़े से नंबर और मिल जाते हैं तो ये पेट के लिए और भी दावेदारी मार सकते थे, लेकिन कहीं ना कहीं इनका नंबर छाछठ पॉइंट टू जीरो के अपेक्षा सड़सठ में कम ही नंबर माने जाएंगे, क्योंकि पेट के बाद आपकी कट ऑफ लगभग तीन से चार नंबर बढ़ने वाली है। अब देखिए नेक्स्ट जो है यहाँ पर बेंगलोर जोन के स्टूडेंट हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं 99 क्वेश्चन जो थे वैलिड क्वेश्चन थे, बयासी क्वेश्चन अटेम्प्ट किए, इकसठ क्वेश्चन सही हुए, ग्यारह क्वेश्चन जो थे वो गलत हुए। तो आउट ऑफ सौ की बात करेंगे तो अड़सठ नंबर जो थे उनके एक्चुअल मार्क बन रहे थे अड़सठ पॉइंट वन। और यहाँ पर देखिए नॉर्मलाइजेशन के नाम पर उनको एक नंबर तक नहीं मिला है, पॉइंट नाइन सिक्स नंबर मिला है, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं और परसेंटाइल में उनका स्कोर हुआ है सत्तानवे पॉइंट एट फोर परसेंट हुआ है, जबकि नंबर उनके ज़्यादा थे इसलिए वो पेट के लिए क्वालिफाई हो गए। लेकिन देखिए पेट के लिए जो तीन गुना स्टूडेंट क्वालिफाई हुए हैं, अगर आप बेंगलोर जोन की बात करेंगे तो बेंगलोर जोन में आप देख सकते हैं जनरल की जो कट ऑफ गई है वो छाछठ पॉइंट थ्री टू कट ऑफ गई है जनरल के, ठीक है। और जो लोग तीन, दो से तीन नंबर होंगे उनको जब तक पेट का रिजल्ट नहीं आ जाएगा तब तक उनको ये संशय रहेगा कि उनका रिजल्ट में डीवी के लिए होगा कि नहीं होगा। अगर एक दो नंबर उनको लगता है कि हमको Normalized मार्क मिल जाते हैं तो वो संशय खत्म हो जाता है। यहाँ पर देखिए अड़सठ पॉइंट नाइन सिक्स है, कटाप के एक से दो नंबर के पास ही है। तो डीवी के लिए कटाप लगभग आपको मालूम है पिछले बार भी तीन से लेकर के सात नंबर तक कटाप बढ़ी थी। तो यहाँ पर जो कटाप के पास है उनका जो है वो लगातार संशय रहेगा। अब देखिए नेक्स्ट जो है अजमेर जोन के स्टूडेंट हैं, यहाँ पर उनके चौंसठ क्वेश्चन किए थे, पचास क्वेश्चन सही हुए, चौदह क्वेश्चन गलत हुए। एक्चुअल में उन्हें पैंतालीस पॉइंट थ्री थ्री नंबर मिले और आउट ऑफ सौ भी मिले उतने, और नॉर्मलाइजेशन में उनको एक नंबर तक नहीं मिला, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं जबकि अजमेर बोर्ड की जो मेरिट है अगर ओबीसी की बात करेंगे तो इकसठ नंबर गई है, तो कहीं पर से भी ये क्वालिफाई पहले से नहीं हो रहे थे, लेकिन नंबर भी उनको एक भी नंबर नहीं दिए गए। तो ऐसे आपको स्कोर कार्ड हम दिखा रहे हैं। इसमें यहाँ पर देखिए पेट के लिए इन नॉट क्वालिफाइड तो पहले से ही थे। अब देखिए नेक्स्ट के थे भुवनेश्वर जोन के सौ क्वेश्चन किए थे, सौ क्वेश्चन में कोई भी क्वेश्चन इग्नोर नहीं था, अस्सी क्वेश्चन किए, चौंसठ क्वेश्चन सही हुए, सोलह क्वेश्चन गलत। तो यहाँ पर अट्ठावन पॉइंट सिक्स सिक्स यहाँ पर नंबर इनके बने थे। लेकिन इनको देखिए Normalized मार्क के नाम पर एक नंबर भी नहीं मिला। अट्ठावन से एक नंबर अगर बढ़ाते हैं तो उनसठ पॉइंट सिक्स सिक्स होता, लेकिन यहाँ पर इनको एक नंबर से कम मिला है, लेकिन ये पेट के लिए क्वालिफाई है। अगर हम भुवनेश्वर जोन की बात करेंगे तो भुवनेश्वर की जनरल की जो कट ऑफ गई है वो sixty six point four nine गई है। इनके जो नंबर आए यहाँ पर देखिए पेट के लिए क्वालिफाई है, इसका मतलब ये अजमेर जोन से जो वो भुवनेश्वर जोन से अगर ये हैं तो इसका मतलब ये ओबीसी कैंडिडेट हो सकते हैं। ओबीसी कैंडिडेट की जो मेरिट गई है वो अट्ठावन पॉइंट थ्री सिक्स गई है। तो यहाँ पर देखिए कटाप के बिल्कुल नज़दीक है, उनसठ इनके नंबर है, अट्ठावन पॉइंट थ्री सिक्स कटाप है। इसका मतलब ये पेट में अगर क्वालिफाई भी हो जाएंगे तो बहुत कम चांस है देखिए इनके सिलेक्शन हो जाएगा, क्योंकि पेट में इतने लोग फेल नहीं होते हैं, ठीक है। तो अगर आपके तीन से चार नंबर ज़्यादा हैं तभी आप लोग उम्मीद रख सकते हैं, क्योंकि बहुत कम आपको ऐसे मिलेंगे कि तीन से चार नंबर कम आपकी मेरिट जाएगी। सात सात नंबर तक पिछले बार बढ़े थे, हमने आपको बताया है। तो अगर आपको इनमें दो तीन नंबर और मिल जाते हैं तो इनके फाइनल सिलेक्शन के चांसेस थे। अब यहाँ पर नेक्स्ट देखिए चंडीगढ़ जोन का एक हमारे पास स्कोर कार्ड है, सौ क्वेश्चन थे, सौ क्वेश्चन टोटल, कोई भी इनवैलिड क्वेश्चन नहीं थे, इक्यासी क्वेश्चन अटेम्प्ट किए, बहत्तर बहत्तर क्वेश्चन सही हुए, नौ क्वेश्चन गलत हुए, तो सिक्सटी नाइन नंबर इनके बने थे, ठीक है। और सिक्सटी नाइन में इनको जो नॉर्मलाइज मार्क मिले हैं वो पॉइंट फाइव, मतलब कि यहाँ पर देख सकते हैं आधा नंबर इन नॉर्मलाइजेशन में दिया गया और ये पेट के लिए डिसक्वालीफाई है। यहाँ पर देखिए पेट में यहाँ पर नो लिखा गया है, ठीक है। चंडीगढ़ की बात करेंगे, चंडीगढ़ की यूआर की जो कटाप गई है वो गई है सत्तर पॉइंट नाइन एट, सबसे ज़्यादा गई है चंडीगढ़ की, ठीक है। इसलिए यहाँ पर देखिए उनको अगर दो से तीन नंबर मिल जाते हैं तो ये पेट के लिए क्वालिफाई थे। अगर इनको एक दो नंबर मिल जाता है तो क्वालिफाई हो जाते हैं। तो ऐसे कमेंट कई आ रहे हैं कि हमको एक नंबर नहीं मिला, रेलवे ने हमारे साथ गलत किया। तो ये सब आपके प्रश्न पत्र के ऊपर निर्भर करता है, कैसा आपका प्रश्न पत्र था उसी हिसाब से आपने स्कोर कम किया होगा, इसलिए आपके नॉर्मलाइज नंबर कम बढ़े हैं। तो यहाँ पर देखिए आपके परसेंटेज भी दिखा रहा है कि आपसे ऊपर कितने लोग हैं, आपके शिफ्ट में कितने लोग थे, आपने आप किस नंबर पर हैं, ये सब कुछ आपको इस बार दिखाया जा रहा है। अब देखिए यहाँ पर एक और स्कोर कार्ड है अहमदाबाद जोन का, सौ क्वेश्चन किए थे, एट्टी नाइन क्वेश्चन उन्होंने अटेम्प्ट किए हैं, चौरासी सही है, पाँच गलत है। अब देखिए आउट ऑफ सौ की बात करेंगे तो बयासी point three three out of सौ थे। देखिए जो परसेंटेज में उनके ज़्यादा स्कोर हैं, जो टॉपर स्टूडेंट है, यहाँ पर देखिए ninety nine point nine nine student है, उनके नंबर या तो नॉर्मलाइज स्कोर में घटाए गए हैं या तो बहुत कम नंबर बढ़ाए गए। यहाँ पर देखिए बयासी से तिरासी किया गया है, लेकिन एक नंबर भी नहीं दिया गया। अब आपको कितना नंबर दिया जाएगा, क्योंकि आपसे आगे तो एक स्टूडेंट तो है ही है, तो आपको इतने नंबर नहीं दिए जा सकते हैं कि आप टॉप बन जाएंगे। टॉपर तो आपसे ज़्यादा है ही है। यहाँ पर देखिए चौबीस चौबीस हज़ार चार सौ स्टूडेंट इस शिफ्ट में थे और इनका नंबर है चौबीस हज़ार तीन सौ निन्यानवे, मतलब इनसे ज़्यादा वाला एक स्टूडेंट है जिसने टॉप किया है, तो उससे तो नंबर इनके कम रहेंगे, इसलिए इनको नॉर्मलाइज में इतने नंबर नहीं मिलेंगे, लेकिन फिर भी ये टॉपर हैं और पेट के लिए क्वालिफाइड है। तो हमने आपको ऐसी लिस्ट दिखाई है जहां पर एक नंबर या एक नंबर भी नहीं दिया गया है नॉर्मलाइजेशन में, हमने आपको ऐसे स्कोर कार्ड दिखाए, तो आप लोग जान सकते हैं किस कारण से आपको एक नंबर तक नहीं मिला है, क्योंकि आपका शिफ्ट ईजी आ रहा होगा और आपने स्कोर कम किया। और दूसरा नंबर आपके परसेंटेज ज़्यादा रहे होंगे और आपसे ज़्यादा स्टूडेंट ऊपर हैं तो उनको नंबर तो ऊपर से नंबर कम ही दिए जाएंगे, इसलिए आपको भी कम नंबर मिले हैं। तो ये सब हमने आपको इस वीडियो में विश्लेषण करने का प्रयास किया। फिर भी आपको कोई डाउट रह जाते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं, आपको कोई समस्या हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसके पहले वाले वीडियो में हमने आपको दिखाया था कि कैसे स्टूडेंट को नर्वेशन के नाम पर नंबर कम किए गए थे, तो वो भी वीडियो आप लोग जाकर देख लीजिएगा। वहाँ पर नंबर कम किए गए थे और यहाँ पर हमने आपको दिखाया है कि एक नंबर या फिर नंबर दिए ही नहीं गए हैं, तो यहाँ पर आपको हमने दो वीडियो प्रोवाइड किए हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बहुत बहुत धन्यवाद।